हरियाणा कांग्रेस के स्टार प्रचारक, कांग्रेस के महासचिव, पूर्व मंत्री रणदीप सिंह सुरजेवाला साहब हमारे साथ हैं, जो कैथल में और पूरे कुरुक्षेत्र लोकसभा में लगातार चुनाव प्रचार कर रहे हैं इंडिया महागठबंधन के उम्मीदवार सुशील गुप्ता साहब के लिए। और अब इस मुलाकात में खास तौर से बात होगी जिस तरह का आपका कद है, कर्नाटका के भी इंचार्ज हो, नेशनल मुद्दों से शुरू करता हूं। चौथा राउंड आज हो चुका है वोटिंग का, आप मूड को भांपते हैं और लगातार आपके बयान भी आते हैं, मूड क्या चल रहा है देश का?
देश और देश की जनता का मूड साफ है। मोदी जी की बौखलाहट, अमित शाह जी की छटपटाहट और नड्डा जी का के चेहरे पर लिखे खौफ के भाव दर्शा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ये चुनाव हार चुकी है। बदलाव सामने लिखा है और ये बदलाव हम नहीं कर रहे। देश की जनता अब जवाब मांग रही है बेरोजगारी पर, देश की जनता जवाब मांग रही है कमर तोड़ महंगाई पर, देश की जनता जवाब मांग, मांग रही है आर्थिक असमानता पर, देश की जनता जवाब मांग रही है डूबती हुई अर्थव्यवस्था पर और देश की जनता जवाब मांग रही है कि नफरत की राजनीति से ऊपर उठकर सद्भाव और सदाचार कब होगा।
लेकिन फिर भी कह रहे हैं कि हमारे पास तो चेहरा है, मोदी की गारंटी है, उनके नाम पर वोट होगी, महागठबंधन को वोट देने का फायदा नहीं है। जो बीजेपी की तरफ से कहा जाता है कि इनके तो कोई एक लीड करने वाला नहीं है, चेहरा कौन होगा, सरकार कौन चलाएगा।
आपने दो सवाल पूछे। पहली बात, आ, मोदी जी की गारंटी चाइनीज माल की तरह है जिसकी कोई गारंटी नहीं होती। पंद्रह पंद्रह लाख सबके खाते में आएंगे, ये मोदी जी की गारंटी थी, क्या पूरी हुई? दो करोड़ रोजगार हर साल देंगे, ये मोदी जी की गारंटी थी, दस साल पहले दी हुई, क्या ये पूरी हो पाई? हर किसान की आय 2022 तक दुगनी हो जाएगी, ये मोदी जी की गारंटी थी, क्या पूरी हुई? 80 लाख करोड़ काला धन विदेशों से आएगा और लोगों को मिल जाएगा और जनमानस को इनकम टैक्स में राहत मिलेगी, ये मोदी जी की गारंटी थी, क्या पूरी हुई? सौ स्मार्ट सिटी बनेंगी, क्या मोदी जी की ये गारंटी पूरी हुई? हर गरीब के घर पे पक्की छत होगी, मोदी जी की ये गारंटी थी, क्या पूरी हुई? उनकी गारंटी एक्सपायर्ड गारंटी है, चाइनीज़ माल की तरह है। चाइनीज़ माल की कोई गारंटी नहीं होती, ऐसे ही मोदी जी की गारंटी की भी कोई गारंटी नहीं।
आप लोगों के पास चेहरा नहीं है।
चेहरा है हमारा, जो चुनाव है वो वो इस देश के मुद्दों पर है। मोदी जी पद पाने की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनकी लड़ाई क्या है? मोदी को प्रधानमंत्री बनाओ। मोदी को प्रधानमंत्री बनाने से, वो हमारे बुजुर्ग हैं, पर क्या उनको प्रधानमंत्री बनाने से देश की समस्या हल होगी? दस साल में तो हुई नहीं। हमारी गारंटी क्या है? कांग्रेस ये सुनिश्चित करेगी किसान का कर्जा माफ हो, कांग्रेस ये सुनिश्चित करेगी भूमिहीन मजदूर का कर्जा माफ हो। कांग्रेस एमएसपी की गारंटी का कानून लाएगी। कांग्रेस हर गरीब महिला के खाते में 8,300 रुपया हर महीने जमा करवाएगी। कांग्रेस 400 रुपया मनरेगा की दिहाड़ी देगी। कांग्रेस हर परिवार को 25 लाख रुपए सालाना का इंश्योरेंस कवर देगी। ये हैं सकारात्मक इस देश के एजेंडास। पांच न्याय 25 गारंटियां, ये ये कांग्रेस का एजेंडा है। आप याद करिए 2005 में भी तो ये लोग यही कहते थे, परंतु 2004 में 2004 में भी आपने देखा हमने 10 साल सरकार चलाई। हमारे पास चेहरा भी है, नियत भी है, नीति भी है। राहुल गांधी जी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी हमारे चुनाव को लीड कर रहे हैं और मेरे जैसे हर कार्यकर्ता की इच्छा है कि श्री राहुल गांधी अब इस देश के को लीड करें। हाँ, लोग हमें अगर वोट देंगे और हमारी सरकार बनाएंगे, ये तभी संभव है।
साउथ की बात भी आपसे मैं कर सकता हूं, आप लगातार इंचार्ज रहे हैं। फिर हरियाणा के मुद्दे पे दो तीन सवाल जरूर करने हैं। साउथ को लेकर क्या है? साउथ एक ऐसा किला कहा जा रहा है कि जहां भाजपा भले ही नॉर्थ में पुराने ट्रेंड से रही हो, साउथ में उतना सपोर्ट नहीं मिलता है भाजपा को।
उत्तर से दक्षिण तक, पूर्व से पश्चिम तक भारतीय जनता पार्टी आज के दिन औंधे मुंह गिरती दिख रही है। निर्णय लोग करेंगे, जैसा मैंने कहा लोग भगवान हैं, मैं नहीं कर सकता। दक्षिण में सबसे ज़्यादा ताकतवर भाजपा कहीं रही तो वो कर्नाटक में रही। एक अट्ठाईस एमपी हैं कर्नाटक में, हमारे पास एक ही सीट थी, 27 भाजपा की थी। इस बार 20 प्लस कांग्रेस पार्टी को मिल रही हैं।
दावा कर रहे हैं एज इंचार्ज?
मैं दावा नहीं कर रहा, मैं हमेशा कभी भी खोखले दावों में विश्वास नहीं करता। मैंने कहा था कांग्रेस की 150 प्लस सीट आएंगी, 140 सीट आई। मैं आज आपको फिर कह रहा हूं कांग्रेस 20 प्लस सीट्स पे खड़ी है। ये मेरी वजह से नहीं है, ये वहाँ के लोगों का आशीर्वाद है जो कांग्रेस ने वहाँ गारंटी लागू करके दिखाई। कर्नाटक में 35 लाख महिलाएं हर रोज बस में फ्री सफ़र करती हैं। एक करोड़ पच्चीस लाख महिलाओं को हम 2000 रुपया महीना पिछले 11 महीने से लगातार उनके खाते में हर महीने देते हैं। चार करोड़ उनचास लाख लोगों को 10 किलो चावल फ्री देते हैं। आ, हमारे जो नौजवान हैं उनके वो हम 3000 रुपया ग्रेजुएट और 2000 रुपया डिप्लोमा होल्डर को हर महीने स्टाइपेंड उनके खाते में देते हैं। और 200 करोड़ फ्री बस ट्रिप्स क्या 11 महीने में हुई है। और एक करोड़ ग्यारह लाख घरों को मैं 200 यूनिट बिजली फ्री देता हूं। ये कांग्रेस की गारंटी है जिसकी वजह से कर्नाटक में आज कांग्रेस आगे है।
हरियाणा पर लौट आते हैं। हरियाणा की टिकटों की चर्चा चर्चा तो बहुत हुई रणदीप जी, लेकिन उसमें एक चीज़ निकल कर आई कि दो तीन बड़े परिवारों में और जो बड़े चेहरे थे, स्वाभाविक दावेदार थे, उनकी टिकट कट गई। ओवरऑल चुनाव जो टिकट वितरण हुआ, आप उसे कैसे देखते हैं? क्या वो सर्वे के आधार पर हुआ, बड़े बड़े नाम चेहरे, तो पूरे टिकट वितरण का जो मामला था कैसा रहा, अब आप क्या आकलन करते हैं?
देखिए, टिकट वितरण अब हो चुका।
टिकट वितरण होने के बाद उस पर टिप्पणी करना अनुचित है। टिकट वितरण तक जो हम अपनी बात पुरजोर तरीके से पार्टी की लीडरशिप के सामने रख सकते थे, हमने रखी। कुछ स्वीकार हुई, कुछ अस्वीकार हुई, परंतु अब पीछे मुड़कर नहीं देखना, अब केवल कांग्रेस को जिताने के लिए काम करना है।
हरियाणा में आपकी रिपोर्ट क्या है? कांग्रेस कहाँ फाइट में है, कहाँ लीड में है, कहाँ कमजोर है?
देखिए, ये अनुमान है आप जैसे विशेषज्ञों का, हम तो कम जानकार हैं, बट आप जैसे मित्रगण ये कहते हैं कि कांग्रेस चार से सात सीट दस में से कांग्रेस चार से सात सीटों पर आगे है। मुझे लगता है स्थिति इससे भी बेहतर हो सकती है।
हरियाणा सरकार का जो पूरा मामला रहा, अल्पमत की सरकार के बार बार आप विपक्ष होने के नाते सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि नंबर नहीं है, बीच चुनाव में निर्दलीय विधायकों का चले जाना ये कमजोरी साबित कर गया। लोकसभा में कांग्रेस की तरफ रुझान ज्यादा कर गया लोगों का।
देखिए, ये सरकार नाजायज सरकार है पहले दिन से ही। हरियाणा में सरकार बनाने के लिए छियालीस विधायक चाहिए, बीजेपी को चालीस विधायक मिले। जजप्पा को मिलने वाली हर वोट उन्होंने कस्में उठा उठाकर भाजपा को गाली दे देकर भाजपा के खिलाफ ली थी। बाद में उन्होंने रुपयों और मंत्री मंत्री पदों की मंडी में लोगों के उस जनमत को दुष्यंत चौटाला ने बेच दिया। इससे बड़ा विश्वासघात हरियाणा के लोगों के साथ नहीं हो सकता था। आज फिर बीजेपी के पास 40 विधायक हैं, उनके पास और विधायक नहीं है। एक बार फिर खरीद फरोख्त की मंडी, जैसा उनकी सीनियर लीडरशिप के बयान से लग रहा है कि एक बार फिर खरीद फरोख्त की मंडी शुरू हो गई है। पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि ये काठ की हांडी है, बार बार नहीं चढ़ेगी। ये सरकार बनते हुए नाजायज थी और आज अल्पमत में है। सरकार को एक सेकंड में बर्खास्त किया जाना चाहिए। अगर कांग्रेस की ये सरकार होती तो गवर्नर एक दिन में बर्खास्त नहीं कर देते। ठीक है, बीजेपी ने उनकी नियुक्ति की है, पर उनको भी राजधर्म निभाना चाहिए और संवैधानिक मर्यादाओं की अनुपालना करनी चाहिए, वरना संविधान और कानून से लोगों का विश्वास उठ उठ जाएगा। और अगर बहुत कोशिश भी करें तो ये सरकार महीना दो महीने और चल सकती है, जिसमें हरियाणा का नुकसान ही होगा। जितना जल्दी इस सरकार की विदाई हो और कांग्रेस की अगली सरकार बने, उतना ही सुखद संदेश हरियाणा के लोगों के लिए।
रणदीप जी, आप लोगों के जो भाषण देख रहा हूं मैं, लगभग पूरा हरियाणा की जो आठ नौ सीटें हैं उन पर हो के आया हूं। आप लोग के सबके भाषण में, कांग्रेस के भाषणों में बड़े जोश के साथ ये कहा जा रहा है, ये मैसेज दिया जा रहा है कि भाई अगली जो सरकार हरियाणा में आनी है वो कांग्रेस की आनी है।
देखिए, मैं नहीं कह रहा, और एक कार्यकर्ता के तौर पे ये मेरी हैसियत भी नहीं। हरियाणा के लोगों के चेहरे पढ़िए, गरीब रविदासिया के, वाल्मीकि के, बैकवर्ड के, किसान के, ब्राह्मण के, राजपूत के, रोड के, जाट के, सैनी के, छत्तीस बिरादरी का चेहरा ये बता रहा है कि अब वो ऊब चुके हैं, थक चुके हैं, हताश हैं, निराश हैं और तैयार हैं कि कब मौका मिले, कब बटन दबाकर इस सरकार को चलता करें। याद करिए, एक समय में कांग्रेस की पाँच सीट आई थी और देवीलाल जी की उन्नीस सौ सतासी में आप कॉलेज में रहे होंगे उस समय पचास जी पाँच वर्ष के थे।
मैं पाँच ही साल का था।
चलिए, मैं इसका मतलब मैं काफ़ी बूढ़ा हूँ, मैं आपके टेलीविज़न पर मान लेता हूँ। तो पचासी सीट आई थी देवीलाल जी की और पाँच आई थी कांग्रेस की। वैसा ही माहौल कांग्रेस के पक्ष में आज है जैसा उन्नीस सौ सतासी के न्याय युद्ध में देवीलाल जी के पक्ष में था।
सर, एक सवाल इसमें यह भी है कि जो बात करते हैं बीजेपी के तमाम लीडरशिप से, चाहे आप कैमरे पे बात कर लीजिए, जैसे आप लोगों से बात होती है, वो कहते हैं कि जो साइलेंट वोटर है ना, वो हमारी मदद करेगा, प्रखर होके हमारे विरोधी लोग हैं वो बोल रहे हैं, लेकिन जब आप लोग चुनाव देखेंगे तो इसी लोकसभा चुनाव को हम पलट करके दिखाएंगे, कौन से जादू, कौन से सरप्राइज और कौन से साइलेंट वोटर्स को अभी भी अपना गढ़ मानकर या फिर अपना सपोर्ट मानकर भाजपा दावा कर रही है।
देखिए लांबा जी, अगर तो सारी मशीन ही बदल दी तो तो अलग बात है, फिर तो कोई हल नहीं। परंतु साइलेंट वोटर कौन है? वो सबसे गरीब है, सबसे गरीब सबसे ज़्यादा पीड़ित है। चार सौ रुपये का गैस सिलेंडर साढ़े ग्यारह सौ रुपये का हो गया। छप्पन रुपये वाला कांग्रेस के समय का डीजल आज नवासी नब्बे रुपया लीटर मिलता है। इकहत्तर रुपये का हमारे समय का पेट्रोल आज सौ रुपया लीटर हो गया। पचास साठ रुपये का खाने का तेल आज दो सौ रुपये में मिलता है। हमारे समय में दाल साठ रुपया किलो थी, आज डेढ़ सौ से दो सौ रुपया है। राजमा तो शायद कोई खरीद के खा ही नहीं सकता, ना कोई बासमती चावल साधारण व्यक्ति खरीद सकता। मैगी के पैकेट के भी बीस ग्राम जिस सरकार ने चोरी कर ली और बिस्कुट के पैकेट के, वो गरीब आदमी की बात करते हैं। गरीब आदमी को निचोड़ दिया है भारतीय जनता पार्टी की प्रांतीय और केंद्रीय सरकार ने। इनको हरियाणा का गरीब कभी माफ नहीं करेगा और ना किसान।
randeep surjewala साहब को हमने देखा है और जो पुरानी जो रैलियां हैं, जो पुरानी जो तमाम चीज़ें हैं, मैं एक आंकड़ा ज़रूर आपसे लेना चाहूँगा कि मैं इस लोकसभा चुनाव में आप पे कर्नाटक का प्रभार था, आपको वहाँ जाना होता था, दिल्ली की मीटिंगों में जाना होता था। अब तक randeep surjewala साहब ने कितनी रैलियां यहाँ कर ली हैं कैथल में और कहाँ-कहाँ का एरिया आपने कवर किया है?
देखिए, कैथल जिले और जींद जिले में और सरसा अगर संसदीय क्षेत्र मिला लें तो लगभग 130-140 मीटिंग हम सारे साथी कर चुके हैं और 200 के करीब मीटिंग और अगले 10-12 दिन में हम करेंगे, तो लगभग 250-300 बड़ी छोटी मीटिंग्स हम करने वाले हैं।
कुरुक्षेत्र में क्या माहौल? कुरुक्षेत्र में सुशील गुप्ता साहब के लिए आप कंधे से कंधा मिलाकर कई मैंने आपकी रैलियां भी देखी, वीडियोस भी देखी और प्रचार का जो खबरें भी हमारे पास आई।
देखिए, कुरुक्षेत्र हो या हरियाणा हो, कांग्रेस अग्रसर है और कांग्रेस के साथ ही गठबंधन यहाँ कुरुक्षेत्र में सुशील गुप्ता जी अग्रसर हैं। मुझे ये विश्वास है कि यहाँ सुशील गुप्ता जी और बाकी सब जगह कांग्रेस के उम्मीदवार विजयी होंगे।
एक आखिरी सवाल, आपकी जो अभी जो गाड़ी चलती है, जब प्रचार में आप पहुंचते हैं, उत्तर हरियाणा की जो चौधर की बात आप करते हैं, कई बार आपने मंचों से भी कही है कि यहाँ आसपास के जो विधायक हैं मुझे ताकत देंगे, उस पूरे कॉन्सेप्ट का कहीं ना कहीं फायदा होता है, नुकसान होता है, या फिर आखिर आप समझाना क्या चाहते हैं सब लोगों को?
देखिए, फायदा नुकसान का प्रश्न ही नहीं। आप मुझे बताइए, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत, कैथल, जींद, हिसार का एक बड़ा हिस्सा, और इस तरफ आप सरसा तक चले जाइए, इस पूरे हिस्से से 50 से ज़्यादा विधायक बनते हैं। संख्या बल ही दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ है। यहाँ से कांग्रेस जीत नहीं पा रही दो बार से, नतीजा है कि कांग्रेस प्रदेश हार जाती है। जिस दिन कांग्रेस जीटी रोड जीतती है, ये उत्तर हरियाणा जीतती है, तब कांग्रेस की सरकार बन जाती है। इसलिए मैंने कहा कि उत्तर हरियाणा में जब तक कांग्रेस के विधायक नहीं आएंगे, आप लोग हमें ताकत नहीं देंगे, कांग्रेस के विधायक चुनकर नहीं भेजेंगे, तब तक ना आपकी राज में हिस्सेदारी हो सकती, ना कांग्रेस की सरकार बन सकती।
एक आखिरी सवाल जरूर, आप सीनियर पॉलिटिशियंस हैं और तमाम चुनाव सिर्फ लड़ते नहीं हैं, लड़वाते भी हैं। ऑन कैमरा अगर रणदीप जी से आज मैं पूछूं नतीजा किस तरह का हरियाणा में हो सकता है, उसका असर क्या होगा, तो ओवरऑल एक लास्ट फाइनल रिमार्क आपका हरियाणा के लोकसभा चुनाव के नतीजों पर।
जनता फैसला करेगी, जनता सबसे बड़ी भगवान है, उनसे बड़ा भगवान कोई नहीं। पर मैं एक बात मानता हूं कि इस देश में महंगाई, बेरोजगारी, आर्थिक असमानता, डूबती अर्थव्यवस्था, भेदभाव, जात पात, धर्म की न, और नफरत जो फैलाई जा रही है, उसको देखते हुए बदलाव की आवश्यकता है। और लोगों को लगे कि कांग्रेस ही वो सही विकल्प है जो वैमनस्य की जगह प्रेम का संदेश देती है, जो बंटवारे की जगह जुड़ाव का संदेश देती है, जो महंगाई और बेरोजगारी पर नियंत्रण कर सकती है, जो किसान और मजदूर की ज़िंदगी में नई रोशनी ला सकती है। तो मैं ये मानता हूँ कि कांग्रेस ऐसा कर सकती है, इसलिए कांग्रेस की मदद करें। इसलिए नहीं कि हम कांग्रेस हैं, इसलिए कि कांग्रेस में देश की विचारधारा है।
शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो सुरजेवाला साहब से बात हुई है नॉर्थ से लेके साउथ तक की, हरियाणा की वो हर बारीक बात और जो अपनी जिस तरह से उनके भाषण की स्पीच होती है, जिस तरह शब्दों का उच्चारण होता है, वो तमाम चीज़ें इस छोटे से इंटरव्यू में भी नजर आई है। और सीधे तौर पर उनका दावा है कि हरियाणा में अब जो बदलाव का माहौल है वो आपको लोकसभा चुनाव में भी नजर आएगा और उसका असर सीधे तौर पर विधानसभा तक जाएगा। कैमरामैन राहुल निर्वाण के साथ विनोद लांबा, जी मीडिया, कैथल।